गुद मॉर्निंग स्टुडेंट्स, आई विल टीच यू चैप्टर फॉर विजिस सब्ट्रक्शन, ओके बेटा, जैसा कि मैं आपको यह कोले सब्ट्रक्शन करा चुकी हूँ बेटा, यह सब्ट्रक्शन ओफ वन डिजित नंबर और सब्ट्रक्शन ओफ टू डिजित नंब आज हम करेंगे बेटा, सब्ट्रक्शन ओफ ट्री डिजित नंबर पेज नंबर है विजत नंबर पेटा फोटी थ्री, 202 फ्रॉम 659, अब हमगे क्या करना है बेटा, टू हनडर टू फ्रॉम 659 में से यह सब्ट्रक्शन करना है ह। सबसे पहले पीटा समय हमें कि इन दोनों भीड़ा हां जब भी सब्टेक्ट करने के लिए बड़ा नमबर उपर होता है चोटा मंफर नीचे होते हैं ठीक है अब सब्सेपर हमें देखेंगे कि इन से दोनों में से बड़ा कौन सा है 659 बड़ा है CA तो हम करेंगे 600, put the number in the correct vertical column, ठीक है, पहले हमें vertical column में हमें इन्हें put करना है, then subtract the digit in the 659, subtract 202, ठीक है, हमने vertical column में इन्हें put कर लिया, अब हमें इन्हें बटा subtract करेंगे, subtract the digit in the ones column, सबसे पहले हमें क्या करना है, ones column को subtract करना है, ones column में बटा क्या है, 9 minus 2, 9 में से पहले हमें क्या करना है, 9 number में से 2 number minus करना है, अब आपको बटा जैसे कि मैंने पहले भी समझाये था, कैसे करना है, fingers पे करना है, ठीक है, सबसे पहले हम 9 count करेंगे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 अब हमें 9 में से 2 numbers subtract करने हैं, घटाने हैं, 1, 2, ठीक है, अब हमारे पास कितने बचे हैं, how many left numbers, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ओके, तो यहां क्या आएगा है, बटा, राइटेर, 7, अब हमें क्या करना है बटा, subtract the digit in 10th column, अब हमें किसको करना है, subtract 10th column को करना है, 10th column में कौन कौन से number है, 5 में से हमें 0 number subtract करना है, it means minus करना है अब जब भी किसी number में से 0 minus करते है तो पिटा क्या आता है number ही आते है ठीक है 0 की कोई value नहीं होती अब हमें करना है next subtract the digit in 100 column अब हमें क्या करना 100 column को subtract करना 100 column में क्या है पिटा 6 minus 2 अब 6 में से 2 minus करना है ठीक है अब देखें finger पर count कीजिए 1,2,3,4,5,6 number अब 6 number में से हमें क्या करना है पिटा 2 number घटाने है cut करने है 1,2 अब हमार पास कितने number बचे है how many left number 1,2,3,4 तो हमें क्या करना है 4 number कहां लिखना है 100 column में लिखना है ठीक है first question हो गया पिटा so अब हमार पास answer क्या है पिटा 659 minus 202 equal 457 समझे में आगए पिटा ऐसा ही देखे पिटा question second अब देखें 154 from 786 सबसे पहले हमें क्या देखना है बड़ा number माला large number इन में से कौन सा है दोनों में से 786 number बड़ा है और ये कौन सा है ये छोटा है 154 तो हम पहले क्या करेंगे put the number in the correct vertical column सबसे पहले हमें बटा once tense तो हमेशा ही mention करना है ठीक है ताकि हमें पता चले once place कौन सा है 10th place और 100th place then put the number in correct vertical column सबसे बड़ा number कौन सा है 786 सब्ट्रेक्ट 154 ओके अब हमें क्या करना है सब्ट्रेक्ट the digit in once column हमें once column को सब्ट्रेक्ट करना है अब सबसे पहले हमें देखना है बड़ा number कौन सा है यह 6 number है 6 number को हमें क्या करना है finger पर count करना 1,2,3,4,5,6 6 में सब्ट्रेक्ट कितने number कट करना है 4 1,2,3,4 अब कितने बच्चे हैं हमारे पास how many left 1,2 2 number okay then subtract the digit in the 10th column अब हमें किसको करना है बड़ा 10th column को करना है what number is this 8 and what number is this 5 अब हमें करना है 8 minus 5 8 में से 5 number minus करना है अब हमें count the 8 number on finger 1,2,3,4,5,6,7,8 8 में से 5 number कट करना है 1,2,3,4,5 अब कितने बच्चे हैं हमारे पास में 1,2,3 right here 3 number in 10th column okay then subtract the digit in 100 column अब 100 column को subtract करना है अब 100 column में बड़ा कौन कौन से number है 7 में से हमें 7 number में से 1 number subtract करना है okay 7 minus 1 count the 7 number on finger 1,2,3,4,5,6,7 7 में से 1 number कट कर दें अब कितने बच्चे हैं 1,2,3,4,5,6 6 number so 786 minus 154 equal to 632 तो यहाँ पर क्या जाएगा बटा 632 नमबर आ जाएगे ठीक है यहाँ पर आपको आंसर लिखना है बटा बुक में अब देखिए नेक्स्ट थर्ड 1,10,100 अब देखना है बटा उसी तरह से उसी मेथर से फिर करना हमें नमबर क्या क्या है 760 from 980 मला 760 from 980 सबसे पहले हमें देखना 1st of all which is the large number 980 is the large number ठीक है then 760 से अब हमें देखना है फिर इसे छोटा है बटा वो हमें नीचे लिखना है 760 अब हमें इने subtract करना है 980 में से 760 माइनस करना है सबसे पहले हम ठीक है हमने put कर लिए बटा इनमें वर्टिकल कोलम में अब हमें इने subtract करेंगे subtract that digit in the 1's कोलम 1's कोलम में बटा क्या है 0 में से 0 माइनस करेंगे तो 0 then subtract that digit in the 10's कोलम 10's कोलम में बटा क्या है 8 में से हमें 6 माइनस करना है ठीक है अब देखिए पहले अपनी finger पर count कीजिए 8 number 1 2 3 4 5 6 7 8 8 में से 6 number कट करना 1 2 3 4 5 6 कितने बचे हैं बटा 1 2 ओके तो हम यह 2 number को कहा लिखेंगे ने 10's कोलम में ना कि हम इधर लिख दे ठीक है ऐसी mistake नहीं करनी आपको फिर तो wrong हो जाएगा पिटा अब हमें क्या करना है now subtract the digit in the 100 column 100 column को subtract करना 100 column में पिटा कौन कौन सा number है 9 minus 7 ठीक है अब 9 number हम finger पर count करें 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ठीक है 9 9 में से पिटा 7 number कट करने है 1 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 कितने बचे हैं पिटा हमें लेफ्ट 1, 2 2 number so 980 minus 760 equal to 220 ओके अब हमें यहां क्या लिखना है पिटा यहां पर हमें लिखना है 220 ओके see the next next sum 555 from 777 यह हमें सब्टेक करना पिटा सबसे पहले which is the large number 777 and which is the small number 555 put the number in correct vertical column 777 and minus 555 777 में से पिटा हम किसको minus करेंगे 555 को subtract करेंगे ओके subtract the digit in the once column once column को subtract करेंगे 7 में से हमें 5 number subtract करने है minus करने है देखिए अब हमें finger पर count करने है 7 number 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 7 में से पिटे कितने number करने है 5 1 अब हम वापस से उनको cut करेंगे 1, 2, 3, 4, 5 कितने बज़े पिटा left है 2 number अब 7 में से हम 5 minus करेंगे तो क्या आएगा 2 number 7 में से 5 minus करेंगे तो क्या आएगा 2 number अब 777 minus 555 equal to 222 अब हमें 5th बटा 524 from 699 हमें क्या करना है इनने सब्टेक्ट करना है अब हमें विची जा लार्ज नंबर 699 इन में से कौन से नंबर बढ़ा है बटा 699 बढ़ा है compare to 522 से तो जो नंबर बढ़ा होता है वो हम क्या लिक उपर लिखते हैं और छोटे नंबर को नीचे लिखते हैं put the numbers in correct vertical column 699 and 524 अब हमें इनने सब्टेक्ट करेंगे मेटा what number is this 9 and this 4 9 में से हमें 4 माइनस करना है ठीक है अब हमें finger पर count करेंगे पहले 9 number 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 9 में से 4 number कट करना है 1, 2, 3, 4 अब कितने how many left are number 1, 2, 3, 4, 5 5 number next subtract the digit in the 10th column 10th column में पें कौन कौन से number है 9 में से 2 number subtract करने है सबसे पहले हम क्या करेंगे finger पर count करेंगे 9 numbers 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 9 में से 2 number कट करना है 1, 2 how many left are 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 right here 7 then subtract the digit in the 10th column 10th column में पेंगे number 6 minus 5 6 में से 5 number minus करने है 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 में से 5 करने है 1, 2, 3, 4, 5 5 number हमने कट कर दे कितना बचा? 1 so 699 minus 524 equal to 175 ओके बटा देखिए बटा मैंने आपको 5 यहां क्या हम लिखेंगे बटा? right here देखिए 777 में से जब हमने 555 minus किये थे क्या आए था बटा answer? 222 अब इसका answer क्या है? 699 minus 524 में सम माइनस करेंगे क्या आएगा? 175 5 sums बटा मेंने आपको यह classwork में solve करा दिया है यह आपको homework में करने है ठीक है? 1, 2, 3, 4, 5 ठीक है? 5 sums आपको बटा solve करने है homework में यह आपका homework है यह बटा आपको book में भी करना है और notebook में भी करना है और आप बटा मेरे personal number पर मुझे homework send करेंगे ओके बटा? ओके, thank you